बोचपूरी एक्टर पवन सिंग दमदार एक्टिंग और फिल्म देने के साथ साथ अब बिहार के लोगों की सेवा भी करना चाहते हैं जी हाँ बिहार के साथ देश भर में लोगसभा चुनाओ 2024 को लेकर सब एक्टिव हो चुके हैं महीं बोजपूरी एक्टर पवन सिंग भी लोगसबा चुनाव की तयारी में जुट गए हैं लेकिन वो किस पार्टी से चुनाव लड़ेंगे यह हम आपको इस वीडियो में बताएंगे लेकिन उससे पहले ही एंटी लाइफ को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए दरसल पवन सिंग 13 अक्टूबर के दिन रविवार को पटना में हुए बीजेपी कारेयले के ओफिस में जो प्रोग्राम हुआ था उसमें शामिल हुए थे और उस कारेकरम के बाद जब पत्रकारों ने उनसे पूछा क्या वे आरा से चुनाव लड़ेंगे इस पर उन्होंने कहा कि पार्टी जो करेगी वही करेंगे चुनाव लड़ने के सवाल पर पवन सिंग ने कहा कि आगे बढ़ने का मन किसका नहीं होता उन्होंने कहा कि उन्होंने कमर कसली है बस ओर्डर का इंतिजार है दर्शकों ने सिंगर को हीरो बना दिया जो जंता की इच्छा है वो ही करेंगे फिर पवन सिंग ने आ रहा कि लोगों से कहा कि उन्हें बस कड़ी मेहनत करनी होगी मैं भी कोवर सिंग की धर्ती का बेटा हूँ उन्होंने आगे कहा कि बस हमको आशिरवाद दीजिए पार्टी जो कहेगी वही मैं करूँगा उन्होंने चुनाओ को लेकर अपने इच्छा को बताते हुए बोला उन्हें बस और्डर का इंतजार है इसके बाद सब कुछ तयार है मैं चुनाओ लड़ने के लिए बिलकुल तयार हूँ लेकिन आप बताइए कि आप अवन सिंग को एक राजनीता के रूप में देखना चाहेंगे और उनके इस फैसले पर आपके क्या सोचना है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और इन्टी लाइव को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें